दोस्तो हरे धनिय की पत्तियां और बीज दोनों ही खाने के स्वाद बढ़ा देते हैं, खाने में भले ही मिर्च मसाला ना हो, लेकिन अगर धनिया की पत्ति से गार्शनिंग की जाये तो उसकी खुबसूरती और स्वाद में चार चांद लग जाते हैं, लेकिन क्या आप जान होते हैं जिन में से महत्फपून फायदों के बारे में आज के इग monster कम करने में असरदार साबित होता है अगर आप उज्छन कम करना चाहते तो धनिय के बीच का इस्तिमाल करने से फाइदा होगा इसके लिए आप तीन बरब कमज धनिये के बीच एक गिलाज पानी में बाले, जब पानी आधे से कम हो जाय तो इसे चान लीजिए, इस पानी को रोज़ना दो बार पीने से वजन घटने लगेगा, दोस्तो धनिया में ऐसे ततव पाई जाते हैं, जो सरीर से कोलेस्टरॉल कम कर उसे कंट्रोल में रखते हैं, रिसर्च के नुसार, अगर अगर किसी को हाई कोलेस्ट्रोल की सिकायत है तो उसे धनिया के बीच उबालकर उस पानी को पीना चाहिए दोस्तो अगर आपको पेट से समंधित कोई समस्या है तो दो कब पानी में धनिया के बीच, जीरा, चाय पत्ती और शक्कर डालकर अच्छे से मिला ले इस पानी को पीने से एसीडिटी में अराम मिलता है पेट में दर्ध होने पर आधा गिलास पानी में दो चमच धनिया के बीच जालकर पीने से पेट दर्ध से राहत मिलती है दोस्तो हरा धनिया पेट की समस्याव को दूर कर पाचन सक्ती को बढ़ता है धनिये के ताजे पत्तों को छांच में मिलाकर पीने से बधहजमी, मतली, पेचिस और कॉराइटिस में आराम मिलता है धनिये को मदुमेह नासे धनिये की डावेटिज को दूर भगाने वाला माना जाता है इसका पानी पीने से खून में इंसूलीन की मातरा नियंतित रहती है दोस्तों हरे ताजे धनिया की लगवग 20 ग्राम पत्तेों के साथ चुटकी भर कपूर मिलाकर पीस ले और रस को छान ले इस रस की दो बुंदे नाक के छेद में दोनों तरफ टपकाने से और रस को माते पर लगाकर हलका हलका मलने से नाक से निकलने वाला खून भी बंध हो जाता है दोस्तों धनिया के बीच आखों के लिए भी काफी फाइदे मंद होता है धनिया के थोड़े से बीच कूट कर पानी में उबाले इस पानी को ठंड़ा करके मोटे कपड़े से छाल ले और इसकी दो बंदे आखों में टपकाने से जलन, दर्द और पानी गिरना जिसी समस्याव को दूर करता है अगर पिरियस सधारन से जादा हो तो 10 लिटर पानी में लगवग 6 गरम धनिय के बीच डाल कर खोलाए इस पानी में चीने डालकर पीने से फायदा होता है दोस्तो धनिया तुचा के लिए भी फायदे मंद है धनिये के जूस में हल्दी पॉडर मिलाकर चेहरे पर लगाए और कुछ देर बाद धो ले तीन में दो बार इसलेप का इस्तिमाल करने से बहुत ही जल्दी मुहासों और दाग धबों से चुटकारा मिलेगा और चेहरे की सुन्दरता भी बढ़ेगी घमोरियां होने पर धनिया के पानी से नहाना चाहिए दोस्तो अगर आपको पैसाब में जलन होती है तो धनिया के पत्तों का पानी पीने से अराम मिलेगा धनिया के बीजों को भिगो कर पीश कर उसका पानी तयार कर ले इस पानी को पीने से सरीर के दाः खासकर पैरों के जलन में फायदा होता है तो दोस्तो ये थे धनिया का पानी पीने के फायदे जनकारी को पसंदा आदे वीडियो को जदा सेर करें वीडियो को लाइक करें साथ हे मारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ